नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों बहुत सारे लोग मुझसे ये चीज़ पूछते रहते हैं कि तुम आखिर cancer के वीडियोस इतने क्यों बना रहे हो भाई, कोलोस्टोमी से रिलेटेड इतने क्यों बना रहे हो। क्वेश्चन थोड़ा अजीब है पर ठीक है, मैंने सोचा कि इस पे भी आज हम बात करते हैं। तो दोस्तों ऐसा है कि यूट्यूब चैनल तो मेरा बहुत पहले से ही था, दो हज़ार अठारह से ही था और मैं वीडियोस भी ऑलरेडी बना ही रहा था। पर cancer का टॉपिक मुझे ऐसा लगा कि एक बार ये शेयर करता हूँ, क्योंकि मेरे यूट्यूब चैनल पे ऑलरेडी वीडियोस थे और ये बहुत ही ऐसी चीज़ थी जो मैंने आज तक किसी को शेयर नहीं की थी ऑनलाइन। और मुझे ऐसा लगा था कि इस चीज़ को मैं शेयर करूँगा तो बहुत हद तक एक अच्छा एक मोटिवेशन बनेगा, क्योंकि आप लाइफ में बहुत सारी चीज़ कर रहे हो और इस चीज़ से उभर चुके हो, और जब आप ये चीज़ भी बताते हो तो लोगों को और भी ये लगता है कि हाँ, इस चीज़ से हम बाहर निकल सकते हैं और बहुत हद तक नॉर्मल लाइफ भी जी सकते हैं और अपनी बैक टू ट्रैक लाइफ पे आ सकते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस चीज़ को आ, लोगों के सामने रिप्रेजेंट किया जाए। तो मुझे ये नहीं पता था कि दोस्तों कि उस वीडियो वो इतना वायरल होगा और उससे इतना अच्छा रिस्पॉन्स आएगा। रिस्पॉन्स मीन्स मैं ये बोलूँ कि मैंने उसमें अपना नंबर दे दिया था, क्योंकि बहुत हद तक लोग ऐसे वीडियोस बनाते हैं और लोग ऑनलाइन होने की वजह से इस पर ट्रस्ट नहीं करते, क्योंकि सबको ऐसा लगता है कि क्योंकि ये यूट्यूब पर है तो क्या ये ट्रस्ट करने लायक है और क्या इस पर विश्वास किया जा सकता। तो मैंने सोचा कि नंबर ले भी लेंगे तो क्या दिक्कत है, आ, कोई ऐसी मुझे मुझे नहीं लगा कि इसमें कोई दिक्कत है, तो मैंने अपना नंबर भी डाल दिया था। तो वो वीडियो के बाद मुझे दोस्तों बहुत लोगों ने कॉल किया और बहुत हद तक मतलब कुछ हेल्प के लिए ही कॉल किया था, क्योंकि मैंने इस वीडियो में मेंशन भी किया था कि अगर कुछ भी अगर आपको क्वेरीज है तो आप पूछ सकते हो, जो एटलीस्ट मेरे एक्सपीरियंस में है मैं आपको ज़रूर हेल्प कर दूंगा। और क्योंकि मुझे ये सब चीज़ों का बहुत अच्छे से, क्योंकि मैं इस चीज़ से एक्सपीरियंस गो थ्रू हो चुका था, तो मुझे पता था कि मैं कुछ कुछ टॉपिक को और भी कवर कर सकता हूँ, जैसे कीमोथेरेपी में क्या खाते हैं और क्या क्या दिक्कतें आती है, क्योंकि ऑनलाइन कुछ कुछ वीडियोस थे जहाँ पे कुछ डॉक्टर्स बता रहे हैं, ये सब बता रहे हैं, पर इतने अच्छे से आ, अच्छे से तो नहीं बोल सकते, पर इतना कोई ये नहीं बता रहा था, क्योंकि ऑब्वियसली डॉक्टर भी कहीं ना कहीं पेशेंट तो है नहीं, वो भी जिनको जो नॉर्मली उनको सामने आता है वो चीज़ वो आप बता सकते हैं। तो इसीलिए मैंने सोचा कि ये सारे टॉपिक्स भी ऑनलाइन पब्लिक सर्च करती होगी, तो उस टॉपिक पे भी मैंने बनाने की कोशिश की। तो वहाँ पे भी दोस्तों यही हुआ कि बहुत हद तक अच्छा रिस्पॉन्स आया, पब्लिक ने कॉल करना स्टार्ट किया। और मैं आपको बता नहीं सकता, जब पब्लिक आपको कॉल करती है, नो डाउट कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होता है आपकी प्राइवेट लाइफ में, पर जब आप उनके कॉल करके अगर किसी की थोड़ी सी भी हेल्प करते हो ना, तो दोस्तों इसकी बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री वाली फीलिंग आती है। और वो चीज़ मैं मतलब आपको बता नहीं सकता। मेरे चैनल पे वीडियोस पहले भी थे और उन पे बहुत अच्छे खासे व्यू थे, लाखों लाखों के व्यूज़ वाले वीडियोस थे। फिर भी मैंने टॉपिक पे वीडियोस इसलिए बनाना स्टार्ट किए क्योंकि पब्लिक की हेल्प हो रही थी और मुझे इससे सच में बहुत अच्छी फीलिंग आ रही थी और मेरा एक एक्सपीरियंस भी था, तो मुझे अलग से कुछ इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही थी कि मैं गूगल करूँ इस चीज़ के बारे में। और आपने नोटिस किया होगा कि बहुत सारे लोग मुझे बोलते भी है कि ये टॉपिक पे वीडियो बनाओ, दूसरे कैंसर के वीडियो बनाओ, पर मैं दोस्तों वो नहीं करता, क्योंकि जो चीज़ के बारे में मुझे बिल्कुल पता नहीं है और जिस चीज़ का मेरे को बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है, मैं वो चीज़ को टच नहीं करूँगा, क्योंकि मैं डॉक्टर नहीं हूँ। मैं इस चीज़ के बारे में बता रहा हूँ रेक्टम कैंसर के बारे में, क्योंकि और मुझे पता है इस चीज़ में क्या-क्या दिक्कतें आती है, ये जो ट्रीटमेंट होता है इस वक्त, तो मैं उस चीज़ के बारे में आपको हंड्रेड परसेंट बता सकता हूँ और दूसरे कैंसर के बारे में मुझे कुछ भी नहीं पता। तो इसीलिए मैं वीडियो अब नहीं भी बनाऊँगा, क्योंकि ये एक ऐसी क्रिटिकल चीज़ है, इसके ऊपर आपको ऐसे कुछ भी गलत वीडियो बनाना बहुत ही गलत चीज़ होगी। तो दूसरे जो कैंसर होते हैं उस पर मैं बहुत ही रेयरली अपनी ओपिनियन कभी देता हूँ। और दूसरी बात दोस्तों, आ, हम ये सब चीज़ डॉक्टर से कहीं ना कहीं पूछने की कोशिश करते हैं, क्योंकि जिसका भी ट्रीटमेंट चलता रहता है उसके दिमाग में बहुत सारे सवाल रहते हैं। उसको ऐसा लगता है ये सब चीज़ें होनी चाहिए, उसकी फैमिली के बहुत सारे सवाल होते हैं कि आ, क्या होना चाहिए ट्रीटमेंट में, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो डॉक्टर के लिए बहुत ही इरिटेटिंग होता है और ऑब्वियसली हम सोचते हैं कि डॉक्टर बहुत रूड होते हैं। डॉक्टर रूड नहीं होते दोस्तों, हमारे जैसे पेशेंट उनके पास बहुत आते हैं दिन में। हम हमारे लिए तो ऑब्वियसली वो अकेला डॉक्टर है, पर उसके लिए सेम पेशेंट ऐसे बहुत आते हैं। तो वो हर पेशेंट को आधा आधा घंटा दे के उसकी काउंसलिंग नहीं कर सकता, उसको हर चीज़ के छोटे छोटे चीज़ें नहीं बता सकता। तो इसीलिए आपने देखा होगा कि डॉक्टर बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बोलते हैं, नहीं नहीं बस ये करो, आप जाओ, ज़्यादा डॉक्टर बनने की कोशिश मत करो। तो हमें सुन के तो बहुत ऑड लगता है, हमें सम, हमें लगता है कि यार ये क्या रूडली बात कर रहा है, कैसे बात कर रहा है। तो वो चीज़ें नॉर्मली होती है।
तो इसीलिए मैंने सोचा कि ये सारे सवाल कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में रहते हैं डॉक्टर से पूछने के लिए। तो क्योंकि मेरे पास ये सारी इन्फॉर्मेशन आ चुकी थी अपने एक्सपीरियंस से, तो इसीलिए मैंने ये सब सारे वीडियोस बनाने स्टार्ट किए। बहुत अच्छा लोगों का एक रिस्पॉन्स आया और मैंने कहा ना कि ये सारे वीडियोस में व्यूज़ नहीं आते दोस्तों। लोग सोचते होंगे कि यूट्यूब से बहुत इसको अर्निंग होती है, ऐसा कुछ नहीं होता। आपने देखे होंगे कि मेरे वीडियोस पे आ, पुराने वीडियोस पे बहुत लाखों लाखों व्यू थे दोस्तों, पर जब से मैंने ये टॉपिक बनाने स्टार्ट किए व्यूज़ नहीं हैं। मतलब कुछ कुछ वीडियोस में अच्छे व्यूज़ भी है कुछ कुछ नहीं है, पर व्यूज़ के लिए नहीं बना रहा हूँ मैं, क्योंकि मुझे पता है कि ये टॉपिक के ऐसे टॉपिक नहीं हैं जो किसी के भी होम पेज पे ऐसे ही आ जाएंगे। ये टॉपिक पे जो कोई सर्च करेगा उसी को ये टॉपिक वाले वीडियोस मिलेंगे और ऐसे टॉपिक पे बहुत कम लोग सर्च करेंगे जिनको रियली में कुछ तकलीफ़ होगी और जिनको भी कैंसर नहीं है, जिनको जो colostomy patient नहीं है, ऑब्वियसली उनको ये वीडियो से कोई मतलब नहीं है, तो उनके लिए वीडियोस बिल्कुल वेस्ट है। दूसरे टॉपिक्स पे वीडियोस हम फिर भी देख लेते हैं, नॉर्मली कॉमेडी वीडियोस देख लेते हैं, एंटरटेनिंग वीडियोस देख लेते हैं, पर ये सारे वीडियोस उनके लिए वेस्ट है, तो इसीलिए इन पे व्यूज़ नहीं है। पर व्यूज़ के लिए नहीं कर रहा हूँ मैं, क्योंकि इस टॉपिक पे डेडिकेटेड पब्लिक आएगी और डेडिकेटेड पब्लिक ही वॉच करेगी। और मुझे बहुत खुशी मिलती है जब मेरा वीडियोस को अगर सौ व्यूज़ भी आते हैं तो मुझे ऐसा लगता है तो कोई ज़रूरतमंद ही होगा जो सौ लोग होंगे जिन्होंने मेरे वीडियोस देखे होंगे, तो वो मुझे सेटिस्फेक्शन मिलता है। मुझे ये पता है कि किसी ऐसे एरे गेरे ने नहीं देखा होगा या सिर्फ टाइम पास के लिए नहीं देखा होगा, जिनको रियली में ज़रूरत है वही वीडियो देखेंगे, तो ये मुझे सेटिस्फेक्शन है। तो इसीलिए ये टॉपिक्स पे मैं वीडियोस बनाता हूँ और बहुत ही सुकून मिलता है सच बताऊँ तो। और दोस्तों मैं लोगों से भी रिक्वेस्ट करता हूँ जो लोग कैपेबल है वीडियोस बनाने के, मतलब ऑब्वियसली हर कोई वीडियोस नहीं बना सकता, इनको कुछ पत, थोड़ा बहुत पता नहीं होता, पर जो लोग कैपेबल है वीडियोस बनाने की और जो लोग इस चीज़ से बाहर आ चुके हैं, तो आप हो सके तो आज की डेट में वीडियोस बना सकते हैं। ये सारी चीज़ें अवेयरनेस के लिए बहुत ही ज़रूरी है और बहुत लोगों के काम आने वाली चीज़ें हैं। ये ऐसे वीडियोस नहीं है दोस्तों जो एक दिन में आपके ख़राब हो जाएंगे, या तो इस पे आज व्यूज़ नहीं आया तो कोई बात नहीं है दोस्तों, ऐसे व्यूज़ और ऐसी इन्फॉर्मेशन लाइफ टाइम लोगों के काम आएगी। इसीलिए मैं ये वीडियोस बनाते जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि मेरे वीडियोस यूट्यूब जब तक है तब तक इंडिया में देखे जाएंगे।
तो इसी मकसद से मैं वीडियोस बना रहा हूँ। तो अगर कोई ऐसा बंदा है जो ये सब चीज़ें और कर सकते हैं और कैपेबल है तो प्लीज़ आप भी यूट्यूब पे वैसे वीडियोस बनाएं, लोगों के लिए हेल्पफुल हो। ये वीडियो में बस इतना ही था। आपको मैं ये बताने की कोशिश की कि आखिर ये सब वीडियोस मैं क्यों बनाता हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे भी सोचते होंगे कि शायद इसको कैंसर नहीं है, तो उनके लोगों के मुंह में सबके घी शक्कर या जो भी गुड़ शक्कर या जो भी है, अगर मैं आज ऐसा दिख रहा हूँ कि मैं कैंसर नहीं हूँ तो ऑब्वियसली एक अचीवमेंट मैं मानूंगा अपना आप को। तो ये ये भी एक अच्छी बात है कि लोग यकीन नहीं करते तो मत करो यार, मेरे लिए बहुत अच्छी बात है। खैर, ये अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना, और आपका कोई सवाल हो तो ऑब्वियसली आप वेलकम हो। और मैंने आपको पहले ही बता दिया, इतने सारे वीडियोस है ऑलरेडी चैनल पे, वो भी देख सकते हो, आपके बहुत हद तक सवाल क्लियर हो जाएंगे वहाँ पे ही। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आगे भी ऐसे वीडियोस आते रहेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक take care and good bye.